हाय एवरीवन, ये है Codeforces round 719 division 3 का एडिटोरियल। तो Problem A to F2 हम डिस्कस करेंगे। Problem A से स्टार्ट करते हैं। Problem A क्या है, काफ़ी सिंपल है। तो हमें कुछ पॉलीकार्पो के 26 टास्क दिए हुए हैं। सारे टास्क एक कैपिटल लेटर से डिनोट होते हैं, यानी कि A to Z, क्योंकि वो भी 26 हैं। तो कंडीशन क्या है, जो टीचर है उसने पॉलीकार्प से कहा कि भाई कोई भी अगर तुम टास्क स्टार्ट करते हो सॉल्व करना तो उसे ख़त्म कर देना, डिस्ट्रैक्ट मत होना। तो अगर वो हर टास्क को स्टार्ट करता है और उसे ख़त्म भी करता है, फिर ही दूसरा टास्क स्टार्ट करता है, तो टीचर सस्पिशियस नहीं होगी। तो हमें येस प्रिंट करवाना है और दूसरे केस में हमें नो प्रिंट करवाना है। तो अब ये कैसे है, इसको एनालाइज करते हैं जल्दी से। तो हमें एक स्ट्रिंग दे रखी है जिस ऑर्डर में पॉलीकार्प टास्क को सॉल्व कर रहा है। तो फॉर एग्जांपल मैं अगर कोई वहीं से स्ट्रिंग कंसिडर करूं, D D B B C C C B B, D D B B C C C B B Z, अगर ये स्ट्रिंग कंसिडर करूं तो कोई भी टास्क जो है पॉलीकार्प को कॉन्टिन्यूटी में ही ख़त्म करना है, ठीक है, वो डिस्ट्रैक्ट नहीं हो सकता। डिस्ट्रैक्ट का कैसे पता चलाएंगे हम कि डिस्ट्रैक्ट हुआ या नहीं? तो अगर वो डी टास्क कर रहा था तो डी ही कंप्लीट कर रहा है, फिर वो बी करने लग गया, फिर उसने सी करा, तो अगर ये डी कंप्लीट हो गया है ना यहाँ पर, क्योंकि उसने छोड़ दिया अब, तो वो दोबारा नहीं आना चाहिए आगे। अगर वो दोबारा आ रहा है कहीं पे, यानी कि वो डिस्ट्रैक्ट हो गया और बी स्टार्ट कर दिया उसने, यानी कि डी इनकम्प्लीट था। तो बस ये हमें चेक करना है। तो इस वाले केस में क्या है, जैसे उसने यहाँ पर डी डी बी, ठीक है, उसने डी करा डी करा, ठीक है, फिर बी करा बी करा, फिर सी पे आ गया वो। अब वो दोबारा बी पे आ गया, यानी कि उसने पहले बी को कंप्लीट नहीं करा था, यानी कि वो यहाँ पे डिस्ट्रैक्ट हो गया था। तो हमें पता चल गया, तो हम नो प्रिंट करवा देंगे, अदरवाइज यस प्रिंट करवा देंगे। तो अब ये डिसकॉन्टिन्यूटी कैसे चेक करना है, ये ऐसे चेक करना है कि कोई भी लेटर हमेशा कॉन्टिन्यूटी में ही होना चाहिए। अगर वो दो कॉन्टिगुअस सेगमेंट में एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है, कोई भी लेटर, तो यानी कि वो डिस्ट्रैक्ट हो गया, हमारा आंसर नो होगा। अगर सारे लेटर एक कॉन्टिन्यूस सेगमेंट में है कि ए यहीं पर है, सी यहीं पर है, सी और किसी सेगमेंट में नहीं है, तो अपना आंसर येस होगा। तो काफ़ी सिंपल प्रॉब्लम थी। इसका कोड मैं दिखा देता हूँ, मेरी इम्प्लीमेंटेशन। तो ये रहा अपना कोड, काफ़ी सिंपल है। अपने स्ट्रिंग और लेंथ इनपुट करा, एक एरे बनाया जिसमें हम फ्रीक्वेंसी स्टोर करेंगे लेटर्स की A to Z, और हमने यहाँ पर 0th index पे जो कैरेक्टर है उसकी फ्रीक्वेंसी इंक्रीमेंट कर दी। फिर हमने 1 से स्टार्ट करा, 1 से लास्ट कैरेक्टर तक जाएंगे। तो हमने क्या करा, यहाँ पर इसमें हमने अब ये चेक करा कि अगर हमारा जो करंट कैरेक्टर है मतलब SI, उसकी अगर फ्रीक्वेंसी पहले से ही कुछ है, नॉन ज़ीरो है, यानी कि वो पहले स्ट्रिंग में आया हुआ है, आई से पहले भी वो आया हुआ है, तो हमने चेक करा कि क्या करंट और प्रीवियस कैरेक्टर सेम है। तो अगर सेम है नहीं, कॉन्टिन्यूटी में ही आ रहे होंगे, तो ठीक है, कोई बात नहीं, तो हमें यहाँ पर कुछ नहीं करना। अगर वो प्रीवियस और करंट इक्वल नहीं है और करंट कैरेक्टर पहले आया हुआ है, यानी कि वो डिस्ट्रैक्ट हो गया था, तो हमने नो प्रिंट करके रिटर्न कर दिया। और अगर ये भी केस नहीं होता, ये वाला केस होता है बस, या तो ये वाला केस या तो फिर ये फर्स्ट टाइम अगर हो रहा है, तो हमने उसकी फ्रीक्वेंसी इंक्रीमेंट कर दी और आगे बढ़ गए। तो बस, और अगर कुछ नो नहीं हुआ तो यानी कि येस है, यानी कि वो डिस्ट्रैक्ट नहीं हुआ, तो हमने प्रिंट करके ख़त्म कर दिया। तो अब देखते हैं प्रॉब्लम बी जो कि है ऑर्डिनरी नंबर्स। तो प्रॉब्लम ये है कि n एक ऑर्डिनरी नंबर है अगर उसके सारे डिजिट्स इक्वल हैं, तो 1 2 9 9 इसमें सारे डिजिट्स इक्वल हैं। तो हमें कुछ बताना है कि number of ordinary numbers among the numbers 1 to n, तो 1 से n में कितने ऑर्डिनरी नंबर होंगे। तो ठीक है, तो ऑर्डिनरी नंबर्स क्या हैं पहले तो ये देख लेते हैं। 1 2, अगर सिंगल डिजिट की बात करूँ तो 9 तक सारे ऑर्डिनरी होंगे। 2 डिजिट की बात करूँ तो 1 1 2 2 3 3 ऐसे करके 9 9 तक। फिर ऐसे ही 3 डिजिट में 1 1 1 2 2 2 ऐसे 9 9 9, और ऐसे ही सारे ऑर्डिनरी नंबर्स हैं। तो हमें कोई भी n number दिया हुआ है, हमें बताना है 1 से n में कितने ऑर्डिनरी नंबर होंगे। तो काफ़ी सिंपल है। सबसे पहले हम अगर हमें n तक ऑर्डिनरी नंबर्स बताने हैं और n में हम नंबर ऑफ डिजिट्स निकाल लें, अगर ये d है तो d-1 तक जितने भी ऑर्डिनरी नंबर है वो तो हम ऐसे ही निकाल सकते हैं, क्योंकि हर डिजिट में 9 ऑर्डिनरी नंबर है। अगर हम ऑब्जर्व करें 1 डिजिट में 9 है, 2 डिजिट में, 3 डिजिट में, तो d-1 digit तक के तो सारे ऑर्डिनरी नंबर आ ही रहे होंगे। तो d-1 into 9, ठीक है। अब d digit में कितने होंगे ये चेक करना है, तो उसके लिए काफ़ी आसान है। तो इस d digit में भी 9 नंबर ही होंगे, तो फर्स्ट नंबर क्या होगा जो ऑर्डिनरी होगा, वो 1 1 1 1 1। अगर d5 मैं मानूँ तो ये फर्स्ट नंबर होगा। तो मैं एक लूप चला दूंगा इससे स्टार्ट करके कि वाइल हमारा ये number is less than equal to n, तो ये पहले 1 1 1 1 1, फिर 2 2 2 2 2, फिर ऐसे ही सारे 9 9 9 9 9 तक चेक कर लेंगे और जितने भी होंगे हम आंसर में ऐड कर देंगे। तो ये भी काफ़ी सिंपल है, इसका भी कोड देख लेते हैं फटाफट। तो कोड है कॉपी पेस्ट। तो कोड इसका भी काफ़ी आसान है। नंबर इनपुट करा, उसके डिजिट्स कैलकुलेट करी एक वाइल लूप से, और फिर हमने n d minus 1 digits के तो सारे 9 ऑर्डिनरी नंबर्स ऐड कर दिए आंसर में, और उसके बाद हमने 1 1 1 1 1, मतलब हमने ये 1 1 1 1 1 क्रिएट करा सबसे first ordinary numbers, ordinary number 1 1 1 d times, ठीक है, d digits होंगे तो सबसे पहला ऑर्डिनरी नंबर d digit में वो क्रिएट करा, और फिर हमने सारे चेक कर लिए 9 के 9 कि n से कितने छोटे हैं और उतना हमने ऐड कर दिया आंसर में। तो ये वाइल लूप मैक्सिमम 9 बार चलेगा और ये वाला d times चलेगा। तो ऐसे हमने आंसर निकाल लिया। अब हम देखते हैं प्रॉब्लम सी। तो प्रॉब्लम सी है नोट एडजेसेंट मैट्रिक्स। इसमें हमें एक ऐसा मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट करना है n cross n, जिसमें एक कंडीशन फॉलो हो कि सारे नंबर्स 1 to n square हो, उसमें यूनिक, मतलब टोटल n square ही नंबर होंगे, सारे यूनिक होने चाहिए। और कोई भी एडजेसेंट सेल, मतलब जो एजेस शेयर करते हैं वो एडजेसेंट सेल है, तो कोई भी adjacent cell must not be adjacent. Adjacent की डेफिनेशन है यहाँ पर दो नंबर्स एडजेसेंट हैं इफ उनका एब्सोल्यूट डिफरेंस जो है वो 1 है। तो ये प्योर कंस्ट्रक्टिव प्रॉब्लम है, इसमें मतलब कोई डिफाइंड एल्गोरिदम नहीं है, सबका तरीका अलग अलग हो सकता है। मैंने सॉल्यूशन खोल के देखे नहीं है, बाकी मैंने कैसे करा मैं वो बता देता हूँ। तो इसमें क्या था कि अपने को एक n cross n construct करना है, ठीक है, 1 से n square values होंगी इसमें। तो कोई भी अगर मैं यहाँ पर 5 क्रॉस समथिंग लूँ, सॉरी समथिंग क्रॉस 5 लूँ, तो अगर मैं इस सेल की बात करूँ तो ये एडजेसेंट है, ये एडजेसेंट है, ये एडजेसेंट है, ये एडजेसेंट है इसके। तो इसमें और इन चारों में से किसी का भी डिफरेंस, अगर मैं इसको a1, a2, a3, a4 और इसे x लूँ, तो x minus ai किसी का भी डिफरेंस 1 नहीं होना चाहिए। ऐसा मैट्रिक्स हमें कंस्ट्रक्ट करना है। तो मैंने सिंपल इसमें ऐसे करा कि 1 से स्टार्ट करा 2 2 के डिफरेंस पे। अगर मैं एग्जांपल लूँ 3 क्रॉस 3 का, तो 1 से 9 तक नंबर होंगे, तो मैंने करा 1 3 5, 7 9। मैंने 2 2 के डिफरेंस में सारे नंबर स्टार्ट से डालना स्टार्ट करा और फिर जैसे ही अपन एंड पे आ गए फिर हमने 2 से चालू करा, तो 2 4 6 8। तो इससे मैंने ये देखा कि जो भी मैट्रिक्स बन रहा है उसमें ये कंडीशंस फॉलो हो रही हैं, क्योंकि वो 2 2 के डिफरेंस पे है तो कभी एडजेसेंट का डिफरेंस 1 आएगा नहीं, तो बाकी किसी और का सॉल्यूशन डिफर कर सकता है। और ये चीज़ 2 × 2 में वैलिड नहीं हो सकती, क्योंकि अगर मैं 2 × 2 में कोई भी परम्यूटेशन लूँ तो कोई ना कोई एडजेसेंट तो आएगा ही आएगा। जैसे इसमें डिफरेंस 1 आ रहा है, अगर मैं ये वाले तरीके से 2 × 2 बनाऊँ तो ये बनेगा 1 3 2 4, तो इसमें ये वाला आ जाएगा, तो हमेशा कोई ना कोई ये वाला भी आ गया। तो 2 में पॉसिबल नहीं होगा, बाकी सब में पॉसिबल है। तो इसका भी काफ़ी आसान सा ही था। इसका कोड देख लेते हैं यहीं पे। तो N2 के लिए मैंने -1 प्रिंट करवा दिया, अदरवाइज मैं मैट्रिक्स कंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ। कैसे कर रहा हूँ, 1 से स्टार्ट करा और मैं नम दे रहा हूँ, नम को 2 से इंक्रीमेंट करता जा रहा हूँ। जैसे ही मेरा नम n cross n जो मैक्सिमम वैल्यू क्रॉस कर गया तो मैंने उसको 2 से स्टार्ट कर दिया और फिर मैंने मैट्रिक्स प्रिंट कर दिया। तो ये मेरा सॉल्यूशन था। तो अब देखते हैं प्रॉब्लम डी, सेम डिफरेंसेस। तो डी प्रॉब्लम है सेम डिफरेंसेस, ये भी काफ़ी आसान है। हमें एक एरे दिया है एन इंटीजर्स का, हमें number of pairs of indices I j count करनी है such that I less than j, और ये कंडीशन सेटिस्फाई हो a j minus a I equals j minus I। तो ये प्रॉब्लम क्या है कि हमें एक एरे दे रखा है और एन लेंथ है, हमें क्या करना है a j minus a I equals j minus I, ऐसे इंडाइसेस बताने हैं कितने बना सकते हैं हम आई कॉमा जे, ठीक है, जहाँ पर I less than जे होगा। तो ये काफ़ी आसान है। अगर इसको मैं ऐसे लिख दूँ a j plus j, sorry a j minus j equals a I minus I, तो ये कंडीशन काफ़ी आसान हो गई है, सिंप्लीफाई हो गई है। तो हमें अब क्या करना है कि हमारे पास एरे है a1 a2 a3 an, तो हमें ऐसे पेयर्स बताने हैं आई कॉमा जे के जिसमें एलिमेंट माइनस का इंडेक्स जो हो वो इक्वल हो। तो मैंने क्या करा, एरे में ट्रेवर्स करा a1 minus 1, a2 minus 2, ऐसे करके an minus n, ये मैंने सेव कर लिया, इसकी फ्रीक्वेंसी सेव कर ली एक एरे में।
और फिर जैसे अगर मान लो मैंने मैप में इस फ्रीक्वेंसीज को स्टोर करा इन सबको, तो मान लो किसी कोई पर्टिकुलर डिफरेंस मान लो 5 आ रहा था, तो मैप मेरा MP में 5 में कुछ 4 सेव है, मतलब 4 बार ये डिफरेंस आया है 5, ये 5 बार आया है AI minus आई। तो मैं ये पेयर्स कितनी बार बना पाऊंगा? तो 4 में से कोई भी 2 सेलेक्ट कर लूँ, 4C2, तो मेरा आंसर होगा नहीं होगा। जैसे मैं अगर यहाँ पर आपको करके दिखाऊं किसी एग्जांपल के साथ कि मान लो 5 डिफरेंस आ रहा है फॉर इंडाइसेस 1 5 7 9, इन 4 के लिए आ रहा है। तो अब मैं आई कॉमा जे कितने क्रिएट कर सकता हूँ? तो 1 5 1 7 1 9, ऐसे ही 5 7 5 9, फिर 7 9, तो ये कितने हो गए 1 2 3 4 5 6। तो ये बेसिकली क्या होता है 4C2 NC2, तो ये होता है n into n minus 1 by 2। तो सिंपल है। तो हमें क्या करना है कि हर AI minus आई को हमें सेव करना है फ्रीक्वेंसी क्रिएट मैप में, और फिर जितनी भी फ्रीक्वेंसी आएगी, मान लो x है तो XC2 हमें आंसर में ऐड कर देना है। तो काफ़ी आसान है, अभी इसका कोड देख लेते हैं। D का, तो D काफ़ी आसान है। तो मैंने एक n input करा और एक एरे बनाया 2 into n plus 1, क्योंकि मैं नेगेटिव नंबर भी हैंडल इसी में कर रहा था, वरना आप मैप ले सकते हो। तो मैंने वैल्यूज़ ली और ai minus आई को मैंने इस एरे में सेव करा। प्लस n इसलिए कर रहा हूँ मैं क्योंकि ये वैल्यू नेगेटिव भी हो सकती है, तो मैं इसको प्लस n कर रहा हूँ। और फिर मैंने आंसर कैलकुलेट कर लिया, हर फ्रीक्वेंसी पे गया और NC2 मैंने यहाँ पर कैलकुलेट करा, आंसर में ऐड करा और प्रिंट करा। तो काफ़ी आसान है ये भी। तो अब देखते हैं हम Problem E। तो Problem E है अरेंजिंग the sheep. ये भी काफ़ी स्टैंडर्ड प्रॉब्लम थी, मतलब अगर आपने करी हो पहले तो फटाफट कर सकते हो इसे। तो ये प्रॉब्लम थी कुछ, हमें स्ट्रिंग दी हुई है स्टार और डॉट की, हमें सारे स्टार्स को कॉन्टिगुअस सेगमेंट में बनाना है, मतलब एक साथ करना है। जैसे फाइनली ये बनाना है, तो शुरू में अलग अलग थे, बीच में डॉट्स थे, अब बीच में डॉट नहीं है, तो सारे स्टार्स को कॉन्टिगुअस अरेंज करना है। तो मिनिमम मूव्स बतानी है हमें ये करने के लिए, और एक मूव है कि हम एक स्टार को लेफ्ट या राइट मूव कर सकते हैं, डॉट से शिफ्ट कर सकते हैं, मतलब अगर पॉसिबल है तो। तो ये प्रॉब्लम में मैंने क्या करा कि मैंने मीडियन के अराउंड मूव करा है सबको। तो मैं इसको कोड से समझाता हूँ, काफ़ी आसान होगा। ई तो मैंने क्या करा यहाँ पे, ये सब तो यूज़ नहीं आएगा शायद। हाँ, तो सबसे पहले मैंने क्या करा, तो हम मीडियन के अराउंड अगर मूव करते हैं ऐसे Problems में जिसमें हमें बहुत सारे पॉसिबल मूव्स होते हैं किसी भी स्ट्रिंग में, कि लेफ्ट भी जा सकते हैं राइट भी, तो हम मीडियन के अराउंड अगर मूव करते हैं तो वो मिनिमाइज करता है हमारे आंसर को। इसका प्रूफ आप सर्च कर सकते हो, ये मैथमेटिकल है। अगर आपने पहले ऐसी प्रॉब्लम करी होगी, स्टैंडर्ड है काफ़ी, तो आपको पता होगा, वरना आप सर्च कर लेना, गूगल कर लेना, मिल जाएगा। तो मैंने बस आइडिया शेयर कर रहा हूँ मैंने कैसे करा। तो मीडियन हमेशा याद रखना, बहुत काम आता है। और तो इसमें स्ट्रिंग इनपुट करी और सारे मैंने पोजीशन सेव कर लिया जिस पे स्टार है। तो जो जो आई है उसमें मैंने सेव कर लिया POS vector में। फिर अगर ये POS empty है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तो स्टार अपने पास है ही नहीं, तो ज़ीरो आंसर हो गया। अदरवाइज मैंने मीडियन निकाला, तो मीडियन क्या लिया मैंने, टोटल जो भी है उस डिवाइड बाय 2 करके मीडियन ले लिया, मतलब वेक्टर जो भी POS vector है इसमें मीडियन जो भी होगा वो मैंने निकाल लिया। और उसके बाद मैंने मीडियन के अराउंड मूव करा, मतलब मैं जो ड्रॉ करके समझाता हूँ, जैसे मान लो star dot star star dot star star dot dot dot, ठीक है। तो ये 0 पोजीशन 1 2 3 4 5 6 7 8। तो मैंने पहले एक वेक्टर में सेव करा, तो वेक्टर में क्या सेव होगा, 0 2 3 5, ठीक है। तो मैंने मीडियन लिया 4/2, जो कि होता है 2, 2 पे क्या है 3, तो मैंने 3 के अराउंड, मतलब यहाँ पर इस स्टार के अराउंड मैंने कॉन्टिगुअस सेगमेंट बनाने की कोशिश करी और वो मिनिमम आंसर देगा। ये मैथमेटिक्स प्रूफ करती है, मैं यहाँ पे समझा नहीं सकता क्योंकि मेरे को भी प्रूफ नहीं पता उसका, अभी देखना पड़ेगा उसके लिए, पर मैंने देखा हुआ है। तो 3 के अराउंड मूव करने के लिए मेरे को, मैंने इस स्टार को यहाँ मूव करवाया, इस स्टार को ये तो वहीं पे है, और इस स्टार को इधर मूव करवाया लेफ्ट। तो बस ये करा। तो बस इसकी इम्प्लीमेंटेशन मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे।
तो इम्प्लीमेंटेशन वही है कि मीडियन निकाला, जो भी मीडियन आ रहा है उसके अराउंड मेरे को सारे स्टार्स को लेकर आना है। तो सबसे पहले मैंने एक टेम्प 1 लिया हुआ है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, जो भी मीडियन माइनस अभी लेफ्ट वाले जो मीडियन के लेफ्ट में है उसको उसके पास लेकर आ रहा हूँ। तो pos median minus pos I, इससे क्या होगा, वो आई तक आ गया। अब मेरे को मीडियन पे आ गया वो आई वाला, तो मेरे को मीडियन पे तो लाना नहीं है, मेरे को उसके एक लेफ्ट में चाहिए। तो मैंने टेम्प माइनस कर दिया 1, और मैं टेम्प हर बार एक से इंक्रीज करता जा रहा हूँ, क्योंकि मेरे को हमेशा मीडियन से गैप बढ़ता जाएगा स्टार्स का। अभी स्टार्टिंग में 1 रहेगा पहले स्टार का, फिर दूसरे का 2, फिर तीसरे का 3, ऐसे करके होता रहेगा। और सेम चीज़ मैंने उसके राइट वाले के साथ भी परफॉर्म करी और अपने पास मिनिमम आंसर आ गया। मैं इसका कोई प्रूफ लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हो। ठीक है, तो देखते हैं अब अगली प्रॉब्लम, Problem F1। तो problem F1 guess the kth zero। इसका इजी वर्जन में बस ये डिफरेंस है कि इसमें सिर्फ एक बार हमें बताना है। बताना क्या है, हमें पोजीशन ऑफ kth zero बताना है फ्रॉम लेफ्ट। एक एरे है 0 और 1 का, ठीक है, जो गिवन नहीं है हमें, वो छुपा हुआ है, मतलब हिडन है। हमें बस ये पता है कि वो 0 और 1 का एक एरे है। हमें kth zero का फ्रॉम लेफ्ट साइड पोजीशन बताना है, ठीक है, टी टाइम्स बताना है। तो इजी वर्जन में T1 है, सिर्फ एक बार बताना है। और 20 क्वेरी हम परफॉर्म कर सकते हैं। तो ये इंटरेक्टिव प्रॉब्लम है, अगर नहीं पता तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, पढ़ लेना। इसमें हमें इंटरेक्टर से इंटरेक्ट करना होता है, हमें आउटपुट फ्लश करना होता है, जिससे कि इंटरेक्टर को पता चल जाए कि उसे हमें एक इनपुट देना है। तो ऐसा होता है कुछ, आप पढ़ लेना अगर नहीं पता तो। तो T1 के लिए कैसे करा मैंने, तो मैं दिखाता हूँ। तो मेरे को क्या करना है कि kth zero का इंडेक्स बताना है, ठीक है। kth zero का इंडेक्स मेरे को फाइंड आउट करना है। कोई 0 1 1 0 0 1 0 1 ऐसे कोई एरे होगा, ठीक है। तो मैंने क्या सोचा, मैंने सोचा कि अगर मेरे को पता चल जाए कि ith position ही मेरा kth zero का इंडेक्स है, तो क्या कंडीशन होगी। कंडीशन ये होगी, क्योंकि मैं एक क्वेरी में L to R का सम निकाल सकता हूँ, सम ऑफ L to R मैं फाइंड आउट कर सकता हूँ एक क्वेरी में, और मेरे पास 20 मैक्सिमम क्वेरीज हैं। तो ये देख के समझ में आना चाहिए कि बाइनरी सर्च का कुछ चक्कर हो सकता है, क्योंकि जो एरे की लेंथ है मैक्सिमम मैक्स जो है वो 2 × 10⁵ है, और हमें सिर्फ 20 क्वेरी में बताना है, तो बाइनरी सर्च टाइप ही होगा, क्योंकि लॉगरिथमिक एल्गोरिथम ही यहाँ पर काम करेगा, ठीक है। तो मैंने क्या कंडीशन निकाली कि ये काफ़ी आसान है, मतलब एक क्वेरी के लिए तो दो के लिए भी आसान है, वो उसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन आएगा। दो के लिए सॉरी टी के लिए T1 और T 10 की पावर 4 ऐसे था। तो अगर ith position मेरा kth 0 वाला है तो 1 से ith का सम मैं निकाल सकता हूँ क्वेरी से, ठीक है। तो अगर इसका सम s है तो ये सम क्या होना चाहिए, ये होना चाहिए i minus k, क्योंकि अगर इसका सम s है जो कि मैं क्वेरी से निकालूंगा और इसमें k zeros हैं तो इसकी लेंथ जो है वो i है, तो i में अगर k zeros हैं तो मैं i minus k करूंगा तो वंस बचेंगे, तो वो वंस ही तो सम होना चाहिए, ठीक है। जैसे मैं अगर इसका एग्जांपल लूँ, इस पूरे पार्ट का, अगर इसका सम मेरे को इंटरेक्टर ने 2 दिया तो मैं इस 2 को कैसे लूँगा कि इसकी लेंथ तो 5 है, माइनस मेरे को kth 0 निकालना है, k अभी 3 है तो 3 माइनस करूँगा तो ये 2 के इक्वल आ रहा है, तो यानी कि ये ith position मेरी सही है, ठीक है। तो मैं इस चीज़ पे सर्च करूँगा कि जो मेरा सम आएगा 1 to i का वो i minus k के इक्वल हो, ठीक है। तो मैं एक एरे के लिए बताता हूँ, 0 1 1 0 0 1 0 1 0, ये अगर मेरा एरे है, ठीक है। तो अब मेरे को पता है कि अगर मेरा ith जो भी एलिमेंट है वो मेरा ith element जो है वो मेरा kth 0 की पोजीशन है, ठीक है। तो ये कंडीशन वो सेटिस्फाई करेगा। सेटिस्फाई कंडीशन क्या है, कंडीशन है कि जो s होगा जो हम क्वेरी से निकालेंगे, s जो होगा वो क्वेरी से आएगा 1 to i, मतलब 1 to i का सम, मतलब शुरू फर्स्ट i elements का सम, तो वो जो होगा वो लेंथ i minus k इसके इक्वल होगा, ठीक है। तो जैसे मैं यहाँ पर चेक करता हूँ कि अगर मैं इसे 1 2 3 4 5 इंडेक्सिंग करूँ 1 बेस्ड, तो अगर मेरा k 3 है तो s जो है 0 to 3, sorry 1 to 5, I equals 5 है यहाँ पर, s जो है वो क्या आएगा 2 आएगा, और i क्या है 5 माइनस k है 3, ये 2 आएगा, तो ये दोनों इक्वल हो रहे हैं, यानी कि 5 हमारा आंसर है। अब मैं चेक करता हूँ k is equal to 4 के लिए। तो अगर मैं k 4 ले रहा हूँ और मैं s I 5 ले रहा हूँ तो s मेरा 2 आएगा और i minus k क्या आएगा, i आएगा 5 माइनस 4, तो ये आ गया 1। तो 2 जो ग्रेटर देन 1 है तो s जो है greater than i minus k आ गया। तो इस केस में हम क्या करेंगे, तो यही हमारी बाइनरी सर्च की कंडीशन है कि ये तो हमारा आंसर की कंडीशन है, और अगर ऐसा हो रहा है सम ग्रेटर आ रहा है i minus k से, यानी कि जितने वंस इस एरे में हमने सोचे थे होने चाहिए i minus k उससे ज़्यादा हैं, तो हमारा आंसर i से आगे ही होगा। ठीक है, ये इस एग्जांपल से समझो कि k 4 है, k 4 के लिए s जो है वो ग्रेटर देन 1 आ रहा है, तो अपना आंसर, अपना वैसे आंसर क्या है, फोर्थ जीरो कौन सा है, 1 2 3 4, अपना आंसर है ये वाला सेवेंथ, तो अपना आंसर 5 से आगे है। तो हम बाइनरी सर्च में क्या करेंगे, लो को इंक्रीमेंट कर देंगे मिड प्लस 1 से, क्योंकि हमारा आंसर मिड के आगे है, मिड यहाँ पर आई है। ठीक है, तो ये बाइनरी सर्च की कंडीशन हो गई। ऐसे ही जब s less than आएगा i minus k, तो हम हाई को i minus 1 कर देंगे, क्योंकि हमारा आंसर i से पहले होगा, और अगर ये आ गया तो हमारा आंसर हमें मिल गया। तो इसका कोड देख लेते हैं फटाफट। कोड F1, तो कोड यहीं पे देख लेते हैं इसका। तो मैंने क्या करा, n और t input लिया, इसमें t1 है तो वाइल लूप की ज़रूरत नहीं थी पर बस लगा दिया। तो इसमें k input करना है कि कौन से ज़ीरो की पोजीशन हमें निकालनी है, kth zero की निकालनी है। तो बाइनरी सर्च कैसे लगाया, लो जीरो हाई n, positions को एक्सट्रीम से इनिशियलाइज करा और आंसर में हमारा आंसर सेव होगा। बाइनरी सर्च ये है। बाइनरी सर्च में क्या करा मैंने, मिड निकाला, लो प्लस हाई बाई 2, और क्वेरी करी इस पोजीशन के लिए। ये यहाँ पर जो मिड है वो हमने आई देखा अभी जो एक्सप्लेनेशन में समझा था। तो क्वेरी का फॉर्मेट ये है। तो इससे मेरे को 1 से मिड तक का सम मिल गया। तो अगर ये सम जो है वो अपना मिड माइनस के के इक्वल है, मतलब ये अपना आंसर है, तो अपने को आंसर मिल गया। मैंने यहाँ पर एक्स्ट्रा वो लगाया हुआ है, इससे फ़र्क नहीं पड़ेगा, वैसे आंसर यही है। और अदरवाइज़ अगर जो अपना सम आया वो ग्रेटर आ रहा है मिड माइनस के से, तो हमारा आंसर जो है मिड से आगे है, मिड के राइट में होगा, तो मैंने लो को मिड प्लस 1 कर दिया चेंज। अदरवाइज अपना जो सम है वो लेस देन मिड माइनस के है, तो अपना आंसर जो है मिड से लेफ्ट में होगा, तो मैंने हाई को मिड माइनस 1 से रिप्लेस कर दिया। तो बस ये लॉग एन में चलेगा। तो वर्स्ट केस इसका F1 में जो n है 2 की 2 इंटू 10 की पावर 5 है, तो लॉग एन 18 या 17 के आसपास आएगा। तो 20 क्वेरीज हमें दी थी, तो ये प्रॉब्लम ऐसे सॉल्व हो जाएगी।
अब जो F2 है उसमें क्या अलग है? F2 में है कि हमारा जो T है वो 1 से 10 की पावर 4 तक कुछ भी हो सकता है, और हमें नंबर ऑफ क्वेरीज जो है 6 × 10 की पावर 4 से लिमिटेड है। वहाँ पे 20 थी, तो यहाँ पर टेस्ट केस भी बढ़ा दिए, इसलिए क्वेरीज भी बढ़ा दी। तो अप्रोच सेम रहेगी, मैं कोड से ही समझाने की कोशिश करता हूँ। ये मैंने बाद में करा क्योंकि मैं F1 में अटक गया था, एक छोटी सी वेरिएबल की गलती हो रही थी, उसके चक्कर में मेरा रॉन्ग आंसर आ रहा था, तो इसलिए मेरे को टाइम नहीं मिल पाया, तो मैंने बाद में सॉल्व करा है। तो इसमें क्या अलग करा मैंने, तो जो मैं यहाँ पर सम की क्वेरी कर रहा हूँ उसको मैंने सेव कर लिया पहले, ठीक है। जैसे मैंने अभी एक सेट लिया है और एक अरे लिया है, तो मैं करके आ रहा हूँ, वो आपको यहाँ पे दिखेगा कि जो मैं अगर मैंने कोई मिड निकाला अभी बाइनरी सर्च में, तो मेरे को अभी 1 से मिड का सम चाहिए, तो मैं पहले चेक कर रहा हूँ कि इसका सम मैंने क्या पहले निकाला हुआ है। अगर मैंने पहले इस सम के इस 1 टू मिड के लिए क्वेरी करी हुई है तो मेरे पास का सम सेव होगा एरे में, ARR array में, उस पोजीशन तक का सम, तो वो इसमें सेव होगा। इनिशियलाइज मैंने इसे करा है -1 से, तो अगर -1 होगा मतलब ये सम मैंने अभी तक नहीं निकाला है। तो अगर मैंने नहीं निकाला है तो मैं क्वेरी परफॉर्म करूँगा 1 से मिड, और मैं उसको एक सेट में डाल दूंगा और मैं एरे में उसका सम डाल दूंगा, ठीक है। फिर अदरवाइज मैं सेव्ड सम को रिटर्न वेरिएबल में सेव करूंगा, और फिर मैं अपनी वही तीनों कंडीशन जो पिछले में करी थी वो एग्जीक्यूट करूंगा, और ऐसे करके मैं अपना आंसर निकालूंगा। अब आंसर निकलने के बाद क्या करना है, आंसर निकलने के बाद जो F2 में है कि जो भी पोजीशन आप निकालोगे, ठीक है, kth 0 की जो भी पोजीशन होगी वो पोजीशन पे 0 होगा, क्योंकि वो kth 0 की पोजीशन है, तो वो 1 हो जाएगा। The xth element of the array will be replaced from 0 to 1, तो ये चेंज हो जाएगा अब उस एरे में। तो उसके लिए मैंने क्या करा कि जो भी मेरा अब आंसर है, आंसर क्या है, kth 0 की पोजीशन है, तो अब ये 1 हो जाएगा। तो इसके आगे का जितनों का भी मैंने सम निकाला हुआ है, ठीक है, तो मैंने क्या करा, इसको फाइंड करा अपने सेट में। मैंने एक सेट में देखा होगा आपने यहाँ पर सारी जो जिस जिस पोजीशन के लिए मैंने क्वेरी करी है वो पोजीशन मैंने सेट में डाली। तो इस पोजीशन का मैंने इटरेटर निकाला और वहाँ से जितने भी, क्योंकि सेट में सॉर्टेड ऑर्डर रहता है, तो उससे बड़े जितने भी पोजीशंस होंगे उन सब के सम में मैंने 1 इंक्रीमेंट कर दिया।
इससे क्या हुआ कि जो मैंने फाइनल आंसर इस क्वेरी का निकाला था, इस टेस्ट केस का, फॉर kth 0 की जो पोजीशन है अब ये 1 हो गई है, तो जो सम होगा इसके आगे वाली पोजीशंस का वो 1 से इंक्रीमेंट हो जाएगा। तो जितने भी मैंने अभी तक सम निकाले हैं जिस भी पोजीशंस के लिए, वो सेट में सेव है, क्योंकि जो भी मैं रिटर्न निकाल रहा हूँ वो मैं सेट में डाल रहा हूँ। तो उन सब के लिए मैंने सम 1 से इंक्रीमेंट कर दिया, जिससे कि आगे कभी मैं अगर पुराना सम यूज़ करूँ तो वो करेक्ट आए, इनकरेक्ट ना आए। तो बस ये सेव करके मैंने कुछ क्वेरीज यहाँ पर बचा ली, तो उससे जो है मेरा ये अंडर कंस्ट्रेंट चल गया 6 × 10⁴। तो मैंने इसके लिए कोई कैलकुलेशन नहीं करी कि हाँ 6 × 10⁴ में ही चलना चाहिए तो ऐसा कुछ करूँगा। बस मैंने ये, मेरे को ये लगा कि मैं सेव कर सकता हूँ कुछ क्वेरीज, तो मैंने वो सेव कर ली और ये एग्जीक्यूट हो गया और ये एक्सेप्ट भी हो गया। तो पता नहीं अभी हैक ना हो जाए शायद, तो देखते हैं बाकी कल। तो इसकी ये अप्रोच थी, मैंने ये अप्रोच से इसे सॉल्व करा। बाकी जी मैं पढ़ नहीं पाया, ये मैं बाद में अब सॉल्व करूँगा। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching. Subscribe कर देना अगर कुछ भी समझ में आया हो तो लाइक कर देना। See you in our next video.